किसी ने बड़ी कमाल की बात कही है दोस्तों, कभी न हार मानने की आदत एक दिन जीतने की आदत बन जाती है। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है धर्मेंद्र वर्मा और आप देख रहे हैं आपका YouTube channel Verma technical learning. आज का हमारा टॉपिक है दोस्तों छत्तीसगढ़ सामान्य ज्ञान। इस वीडियो में मैं 20 क्वेश्चन कवर करने वाला हूं, तो वीडियो को जरा सा भी पॉज मत कीजिएगा। अगर आप किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो वीडियो बहुत ज़्यादा यूजफुल होने वाला है। वीडियो पसंद आता है दोस्तों तो वीडियो को एक लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल पर आ ही गए हैं दोस्तों तो प्लीज़ सपोर्ट करके सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिए। साथ में आप बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि मेरी हर नए लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचते रहे। तो आइए स्टार्ट करते हैं। छत्तीसगढ़ सामान्य ज्ञान का पहला क्वेश्चन मैंने लिया है, महर्षि महेश योगी की जन्म स्थली स्थित है। ऑप्शन देख लीजिए, भोरमदेव, कवर्धा, बैकुंठपुरे, कोरिया, महासमुंद या फिर पांडुका रायपुर। राइट आंसर हमारा क्या आ जाएगा? Panduka Raipur. Option number the को आपको याद रखना है। महर्षि महेश योगी की जन्मस्थली कहाँ पर है? तो राइट आंसर हमारा क्या आ जाएगा? पांडुका रायपुर। ऑप्शन नंबर द को आप लोगों को याद रखना है। अगला क्वेश्चन देखिए, राजधानी रायपुर की नगर माता किसे कहते हैं? बन्नी भाई, सरला शुक्ल, मुन्नी बाई, तीजन बाई। करेक्ट आंसर हमारा अ नंबर आ जाता है दोस्तों, बन्नी बाई। ऑप्शन नंबर ए को आप लोगों को याद रखना है। राजधानी रायपुर की नगर माता किसे कहते हैं? तो करेक्ट आंसर हमारा क्या आ जाएगा? बन्नी बाई। ऑप्शन नंबर ए को आप लोगों को याद रखना है। अगला क्वेश्चन, इलाहाबाद में वायरस वायसरल ने किसे संगीत सम्राट की उपाधि मिली? राजा चंद्रधर सिंह, श्री कार्तिक, राम कल्याण दास महंत या फिर विभा रानी गुप्ता। राइट आंसर हमारा अ नंबर आ जाता है दोस्तों, राजा चंद्रधर सिंह। इलाहाबाद में वायसर राय ने किसे संगीत सम्राट की उपाधि मिली है? तो राइट आंसर हमारा क्या आ जाएगा? <coughs> Sorry, Raja Chandradhar Singh. Option number A को आप लोगों को याद रखना है। अगला क्वेश्चन मैंने लिया है, हाल ही में अर्जुन पुरस्कार से नवाजे गए रविंद्र राजेंद्र चौहान, संतोष साहू, किरण अग्रवाल। राइट आंसर हमारा क्या है दोस्तों? देवेंद्र। हाल ही में अर्जुन पुरस्कार से नवाजे गए हैं तो राइट आंसर हमारा क्या आ जाएगा? देवेंद्र। ऑप्शन नंबर ए को आप लोगों को याद रखना है। अगला क्वेश्चन देखिए, प्रसिद्ध दिग्विजय स्टेडियम किस जिले में स्थित है? रायपुर, रायगढ़, दुर्ग, राजनांदगांव। करेक्ट आंसर हमारा क्या आ जाएगा दोस्तों? द नंबर आ जाएगा, राजनांदगांव। प्रसिद्ध दिग्विजय स्टेडियम किस जिले में स्थित है? तो करेक्ट आंसर हमारा क्या आ जाएगा दोस्तों? राजनांदगांव। ऑप्शन नंबर द को आप लोगों को याद रखना है। अगला क्वेश्चन देखिए, टंडियार चौधरी किस खेल के अंतर्राष्ट्रीय खिलाड़ी थे? Hockey, football, Shaktilochan, handball. Right answer हमारा क्या आ जाएगा? स नंबर आ जाएगा दोस्तों, शक्तिलोचन।
तंद्र राय चौधरी किस खेल के अंतर्गत खिलाड़ी थी? तो करेक्ट आंसर हमारा क्या आ जाएगा? शक्ति लोचन। ऑप्शन नंबर स को आप लोगों को याद रखना है। अगला क्वेश्चन, कृष्ण साहू और धीरेन्द्र साहू किस खेल के प्रसिद्ध अंतर्राष्ट्रीय खिलाड़ी हैं? Shakti Lochan, hockey, volleyball, table tennis. Right answer हमारा क्या आ जाएगा? शक्ति लोचन। ऑप्शन नंबर ए को आप लोग इसमें याद रखोगे। अगला क्वेश्चन मैंने लिया है, आशीष अरोड़ा किस खेल के खिलाड़ी हैं? वॉलीबॉल, फुटबॉल, कबड्डी या फिर हैंडबॉल। राइट आंसर क्या है दोस्तों? वॉलीबॉल। ऑप्शन नंबर ए को आप लोगों को याद रखना है। आशीष अरोड़ा किस खेल के खिलाड़ी हैं? तो करेक्ट आंसर हमारा क्या आ जाएगा? वॉलीबॉल। ऑप्शन नंबर ए को आप लोगों को याद रखना है। अगला क्वेश्चन, ओलंपिक क्लाडियस दिलीप कीर्ति किस खेल से संबंधित है? Tennis, cricket, hockey, kabaddi. Answer में क्या टिक मार्क करोगे? सा नंबर आ जाएगा हॉकी। ओलंपिक क्लॉडियस दिलीप तिर्की किस खेल से संबंधित है? तो राइट आंसर हमारा क्या आ जाएगा? हॉकी आ जाएगा। ऑप्शन नंबर बी सी को आप लोगों को इसमें याद रखना है। अगला क्वेश्चन मैंने लिया है, संतोष साहू राजेश चौहान संबंधित है। Tennis, cricket, handball, kabaddi. Answer में क्या टिक मार्क करोगे? क्रिकेट को। ऑप्शन नंबर स को आप लोगों को याद रखना है। संतोष साहू राजेश चौहान संबंधित है, तो करेक्ट आंसर हमारा क्या आ जाएगा? क्रिकेट। ऑप्शन नंबर बी को आप लोगों को याद करना है। अगला देखिए, भारतीय क्रिकेट टीम के पूर्व खिलाड़ी राजेश चौहान हैं। बल्लेबाज, क्रिकेट कीपर, तेज गेंदबाज या फिर स्पिन गेंदबाज। राइट आंसर हमारा क्या है दोस्तों? स्पिन गेंदबाज। भारतीय क्रिकेट टीम के पूर्व खिलाड़ी राजेश चौहान है, तो राइट आंसर हमारा क्या आ जाएगा? स्पिन गेंदबाज। ऑप्शन नंबर द को आप लोगों को इसमें याद रखना है। अगला क्वेश्चन मैंने लिया है, निम्न में से कौन स्कूटी स्कूली क्रिकेट के दिनों में प्रसिद्ध क्रिकेटर सी के नायडू के साथ बल्लेबाजी की शुरुआत करते थे? राजा रामचंद्र सिंह, राजा रामानुज प्रसाद सिंहदेव, राजेश चौहान या फिर राजा जोहन सिंह बघेल। राइट आंसर हमारा बी नंबर आ जाएगा दोस्तों, राजा रामानुज प्रसाद सिंह देव। निम्न में से कौन सी स्कूली क्रिकेट के लिए दिनों में प्रसिद्ध क्रिकेटर सी के नायडू के साथ बल्लेबाजी की शुरुआत करते थे? करेक्ट आंसर हमारा क्या आ जाएगा? Raja Ramanuj Prasad Singh Deo. Option number B को आप लोग इसमें याद रखोगे। अगला क्वेश्चन, निम्न में से किसने ओलंपिक में बास्केटबॉल में भारतीय टीम का प्रतिनिधित्व किया? ऑप्शन देख लीजिए, अमरजीत, हनुमान सिंह, संतोष साहू, तेजा सिंह साहू। करेक्ट आंसर हमारा बी नंबर आ जाता है दोस्तों, हनुमान सिंह। निम्न में से किसने ओलंपिक में बास्केटबॉल में भारतीय टीम का प्रतिनिधित्व किया? करेक्ट आंसर हमारा क्या आ जाएगा? Hanuman Singh. Option number B को आप लोग इसमें याद रखोगे। अगला देखिए, खिलाड़ी किरण अग्रवाल सुधाकर बाबू रेड्डी किससे संबंधित है? शतरंज से, टेनिस से, कैरम से, हैंडबॉल से। करेक्ट आंसर हमारा अ नंबर आ जाता है दोस्तों, शतरंज से। खिलाड़ी किरण अग्रवाल सुधाकर बाबू रेड्डी किससे संबंधित है? तो करेक्ट आंसर हमारा क्या आ जाएगा? अ नंबर आ जाएगा शतरंज। ऑप्शन नंबर ए को आप लोग इसमें याद रखोगे। अगला देखिए, निम्न में से किस खिलाड़ी को अर्जुन पुरस्कार प्राप्त है? हनुमान सिंह, सूरज धैर्य, नीता डुमरे या फिर कृष्ण साहू। राइट आंसर हमारा क्या आ जाएगा? अ नंबर आ जाएगा हनुमान सिंह। निम्न में से किस खिलाड़ी को अर्जुन पुरस्कार प्राप्त है? तो करेक्ट आंसर हमारा क्या आ जाएगा दोस्तों? Hanuman Singh. Option number A को आप लोग इसमें याद रखोगे। अगला क्वेश्चन, हैंडबॉल की खिलाड़ी है विजया रेड्डी, शबाना कुरैशी, आर अनुराधा, उपरोक्त सभी। ऑप्शन नंबर द इसका राइट आंसर आ जाएगा। हैंडबॉल की खिलाड़ी है तो आंसर में आप लोग क्या टिक मार्क करोगे? विजया रेड्डी, शबाना कुरैशी, आर अनुराधा या फिर उपरोक्त सभी। करेक्ट आंसर हमारा क्या आ जाएगा? द नंबर आ जाएगा दोस्तों, उपरोक्त सभी। अगला क्वेश्चन मैंने लिया है, नीता डुमरे, सबा अर्जुम, विंसेंट लड़का लकड़ा लकड़ा संबंधित है। Cricket, football, hockey, kabaddi. Right answer हमारा स नंबर आ जाता है दोस्तों, हॉकी। नीता डुमरे, सबा अर्जुन, विंटेश लकड़ा संबंधित है। राइट आंसर हमारा क्या आ जाएगा? हॉकी। ऑप्शन नंबर स को आप लोग इसमें याद रखोगे। अगला क्वेश्चन, छत्तीसगढ़ का चक्रधर सम्मान किस क्षेत्र में योगदान के लिए दिया जाता है? कला एवं संगीत, चिकित्सा, साहित्य एवं शिक्षा। राइट आंसर हमारा क्या आ जाएगा? कला एवं संगीत। छत्तीसगढ़ का चक्रधर सम्मान किस क्षेत्र में योगदान के लिए दिया जाता है? तो करेक्ट आंसर हमारा क्या आ जाएगा? कला एवं संगीत। ऑप्शन नंबर अ को आप लोग इसमें याद रखोगे। अगला देखिए, डॉक्टर भंवर सिंह पूर्ते पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? शांति, चिकित्सा, शिक्षा, आदिवासी उत्थान या फिर साहित्य। राइट आंसर हमारा बी नंबर आ जाता है दोस्तों, चिकित्सा शिक्षा। डॉक्टर भंवर सिंह पूर्ते पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? तो आंसर में आप लोग क्या टिक मार्क करोगे? चिकित्सा शिक्षा। ऑप्शन नंबर बी को आप लोग याद रखोगे। लास्ट क्वेश्चन देखिए, अहिंसा के लिए दिए जाने वाला शासकीय पुरस्कार है। ऑप्शन देख लीजिए, महात्मा गांधी सम्मान, दूसरा है पंडित रविशंकर शुक्ल और तीसरा है यति यतन लाल और ऑप्शन द है महात्मा ज्योति बिंबा फुले। तो इसका आंसर आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के बताएंगे दोस्तों कि इसका राइट आंसर क्या आएगा। I hope दोस्तों वीडियो आप लोगों को यूजफुल लगा हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल पे आ ही गए दोस्तों तो प्लीज़ सपोर्ट करके सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिए।
साथ में आप बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि मेरी हर नए लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचते रहे। मैं मिलता हूं अगला वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care, thank you for watching my video.